हम लोगों को दर्शन करना नहीं आता। हम मंदिर में जाकर कहते हैं वाह बड़ी अच्छी मार्बल की मूर्ति है, सोने चांदी की मूर्ति है, काष्ठ की मूर्ति है। वहाँ जाकर भगवान का दर्शन करना चाहिए, ना कि जड़ वस्तुओं का। रास्ते में जो नहीं देखना चाहिए वो तो देखते चले जाते हैं, दूसरों के गुण दोष, और भगवान के सामने प्रेम पूर्वक दर्शन करके दृष्टि को कृतार्थ करना चाहिए, तो वहाँ आंख मूंद के खड़े हो जाते हैं। क्या दुर्भाग्य है, कितनी सुंदर झांकी है फिर भी आंख मूंद कर खड़े हैं। आंख मूंद कर खड़े हैं तो वो भी किसी निष्काम भाव से प्रार्थना करने नहीं, बल्कि हे भगवान वहाँ से चलकर हम यहाँ तक आए हैं, हमें अमुक अमुक वस्तुओं की आवश्यकता है, आप ये दे दीजिए, आप ये दे दीजिए, बस पूरी लिस्ट बांच कर सुना देते हैं। फिर प्रणाम किया और चले आए, फिर दोबारा मुड़कर देखा ही नहीं। ये दर्शन दत्त चित्त नहीं है। निहारो ठाकुर जी को, निहारो चरण से लेकर मुख पर्यंत और मुख से लेकर चरण पर्यंत, बार बार छवि को निहारो। जरूरी नहीं कि 10-20 मंदिरों में जाओ, एक जगह दर्शन करो, लेकिन निहारो। और जब प्रेम पूर्वक ठाकुर जी आप निहारने लग जाएंगे तो मंदिर में मैं नहीं, आपके घर के ठाकुर जी में ही आपको विविध अनुभूतियाँ होने लगेंगी। कभी लगेगा हमारे ठाकुर जी आज थोड़े गंभीर हैं, कभी लगेगा आज थोड़े अनमने से हैं, कभी लगेगा नज़र से नज़र तो मिलती है लेकिन वे शर्मा रहे हैं, और फिर तन्मयता बढ़ेगी तो वे बातचीत भी करने लगेंगे। बोलो जय जय श्री राधे।